हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel medical info में। मैं आप सभी का दोस्त Shivam Saini. दोस्तों, आज हम इस video में बात करने वाले हैं shahad aur badam एक साथ खाने के फ़ायदे के बारे में। दोस्तों, आज हम इस video में आपको बताएंगे shahad aur badam एक साथ खाने के फ़ायदे के बारे में और इनमें कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं। दोस्तों, badam हमारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, तो shahad को भी अमृत कहा जाता है। जब shahad aur badam एक साथ खाते हैं तो इसके बहुत से फायदे होते हैं। तो आइए जानते हैं इस video में shahad aur badam एक साथ खाने के फायदे के बारे में। इससे पहले यदि आप हमारे channel medical info पर नए आए हैं तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप हमारे channel को subscribe करें, Bell icon को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे द्वारा बनाया गया video आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, चलिए समय वेस्ट न करते हुए हम video को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं shahad aur badam एक साथ खाने के फायदे के बारे में। दोस्तों, shahad aur badam एक साथ खाने से हमें प्रोटीन और फाइबर मिलता है, जिससे हमारे शरीर की कार्य करने की क्षमता बढ़ती है और हमें एनर्जी भी मिलती है। और दोस्तों, इस मिश्रण के सेवन से हमारे हड्डियों को भरपूर मात्रा में कैल्शियम और मैग्नीशियम मिलता है, जिससे हमें जोड़ों के दर्द से और मसल्स पेन से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, shahad aur badam एक साथ सेवन करने से हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है, जिससे हमारी थकान और सुस्ती दूर होती है। दोस्तों, shahad aur badam एक साथ सेवन करने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है और हमें हार्ट संबंधित परेशानियां कम होती हैं। badam और शहद को एक साथ सेवन करने से बाल झड़ने की समस्या भी दूर होती है। दोस्तों, यदि आप अपनी याददाश्त तेज करना चाहते हैं तो भी आप badam और शहद का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, badam और शहद एक साथ उपयोग करने से हमें प्रोटीन अच्छी मात्रा में मिलती है, जिस कारण हमारे मसल्स को ताकत मिलती है और हमारी कमजोरी भी दूर होती है। दोस्तों, shahad aur badam का पेस्ट ड्राई स्किन पर लगाने से हमारी त्वचा निखरती है और रूखी त्वचा की समस्या से छुटकारा मिलता है। मैं आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो video को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।